हाय, आदाब, सलाम, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं रोशन कुशवाहा और आप देख रहे हैं Times of Sitamarhi. Times of Sitamarhi में आपका स्वागत है। जी, मैं बात कर रहा हूं अभी बिहार तिरहुत स्नातक उपचुनाव की, जहां पे आप देख रहे हैं सरगर्मी तेज है, मौसम में हल्का ठंडापन है, लेकिन जमीनी धरातल पे गर्मी तेज है। और गर्मी तेज क्यों ना हो, जब जहां राज्य हो बिहार और बात हो राजनीति की तो गर्मी तेज हो ही जाती है। और राजनीति के बाद साथ अगर उस समय बात हो इलेक्शन की, चुनाव की, जिस तरह आप देख रहे हैं सभी पार्टियां अपनी दावेदारी कर रही है कि हम जीत रहे हैं, हम जीत रहे हैं। इस हम हम के लड़ाई में फाइनली अभी तक क्या है अपडेट, वो मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूं। जैसा कि रात को पता चला, खबर आ रही है सीतामढ़ी में जन सुराज के कुछ कार्यकर्ता पैसा बांट रहे थे। आप समझ रहे हैं कि कैसा मतलब ये तिरहुत उपचुनाव का कैसा मतलब पैसों का खेल हो रहा है, आप समझ सकते हैं। और मैं बात कर रहा हूं अभी AIMIM के, यही बात AIMIM के एहतशामुल हसन रहमानी साहब से पूछा गया कि सर इतनी दिग्गज दिग्गज पार्टियां हैं, आप अपने आप को कैसे और कहाँ देख रहे हैं। वो साहब बोला कि हमें हमारी जो मतदाता है उस पर भरोसा है, पूर्ण भरोसा है, क्योंकि जो मसला हमारे देश में अभी चल रहा है वर्तमान में, अगर यही उसके पास मौका है, किस तरह दूसरी पार्टियां वोट ले लेती है, उसके बाद कहती है कि अरे ये लोग तो हमें वोट ही नहीं देता है, तो इससे अच्छा मौका नहीं हो सकता है। और यही मौका है जो हमारे छब्बीस हज़ार वोटर्स है, प्लस दलित महादलित के भी कुछ स्नातक वाला वोटर्स है, वो हमारे साथ है, खुल के हमारे साथ है कंटिन्यू। तो इससे बेहतर विकल्प नहीं हो सकता, इससे बेहतर मौका नहीं हो सकता, यही मौका है वाकई में अगर उन लोगों को घुटने पे लाना है तो। जब रहमानी साहब से कहा गया कि आप देख रहे हैं कुछ पार्टियां का नाम भी आ रहा है कि कुछ पार्टियां तो पैसों का खेल खेल रही है, तो साफ साफ उनका कहना है हम उस पर यकीन नहीं रखते हैं। आप अगर पैसे लेके अपना ज़मीर बेच रहे हैं, अपना मताधिकार बेच रहे हैं, तो कहीं ना कहीं फिर आपके ही बाल बच्चे आप ही आवाज़ उठाते हैं कि अरे ये इतने साल जीतने के बाद कुछ नहीं किया, वो नहीं किया। तो यही चीज़ अभी सतर्क रहना है भैया कि अगर पैसों से अगर बिकोगे, पैसों पे अगर वोट दोगे, तो जो तेईस महीने का कार्यकाल है, फिर ये उम्मीद मत रखना कि कोई काम करेगा। ये रहमानी साहब का साफ साफ कहना है और सीधा मैसेज है। तुम एक तरफ पैसों लोगे, वोट दोगे और दूसरी तरफ कहोगे काम करो, तो काम क्यों करेगा? वो जो तुमको पैसा दे के खरीदा है वो पहले अपना पैसा ना भरेगा। और ये बहुत अच्छा बेबाकी से रहमानी साहब ने बिल्कुल सही कहा कि अगर पैसा दे के आपको वोट देता है और आप उम्मीद रखते हैं कि यह इंसान हमारे लिए काम करेगा, हमारे जिला के लिए काम करेगा, चाहे हमारे प्रखंड के लिए काम करेगा, चाहे हमारे विधानसभा के लिए काम करेगा, तो फिर ये आपकी भूल होगी ना, क्योंकि आप तो पैसे पे वोट दिए रहेंगे।
और आपने देखा कि पिछली बार चुनाव में कैसे रहमानी साहब तीसरे नंबर पे थे और वो भी निर्दलीय थे तब, और इस बार तो आप जान रहे हैं कि AIMIM के साथ है, AIMIM के पार्टी से है, तो वाकई में इसका एवरेज तो बढ़ना चाहिए, मिलना चाहिए। तीसरे नंबर पे थे, इस बार तो उम्मीद है उनको कि एक पे हम रहेंगे। साफ साफ रहमानी जी का कहना है, कहीं ना कहीं जो लोग कह रहे थे कि जन सुराज है, जेडीयू है, आरजेडी है, आरजेडी ने किया क्या है पहले आप बताइए। आरजेडी हर समय हमेशा यही काम करती है, हवा हवाई उसका कैंडिडेट आता है और फिर लग जाते हैं काम में। जेडीयू के जो कैंडिडेट है आप देख रहे हैं अभिषेक झा, वो क्या है, और प्लस जेडीयू के जो अभी एमपी है वर्तमान में, कैसे उन्होंने अनर्गल बातें की थी। रही बच्ची खुची कसर तो ललन सिंह ने पूरा ही कर दिया है। जन सुराज को भी लोग देख ही रहा है कि पैसा बांट रहा। बता दूं जेडीयू के जो कैंडिडेट है और उसके जो एनडीए गठबंधन के तहत जेडीयू आता है, उसमें बीजेपी के जो कार्यकर्ता है वो बिल्कुल दिख ही नहीं रहा जेडीयू के कहीं मीटिंग में। इसी से कहीं ना कहीं जो जेडीयू के प्रत्याशी अभिषेक झा उसको भी लग गया कि भैया हम नहीं जीतने वाले हैं, क्योंकि लोग समझ चुके हैं कि ये जेडीयू, आरजेडी और प्लस ये जन सुराज, ये तीनों एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। इसीलिए आपके पास बेहतर मौका है, बेहतर विकल्प है। एहतशामुल रहमान, एहतशामुल हसन रहमानी साहब, जो वाकई में उनका जो मिशन है, जो उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में कहा है कि हमारी पहली प्राथमिकता क्या होगी, उस पर वाकई में लोगों को विश्वास हो रहा है कि नहीं ये करके दिखाएंगे। आप लोग जो सोचते सिर्फ मुसलमानों के वोट से कैसे जीतेंगे, आप लोग के मन में यही चलता है कि फिर ये आरजेडी के मतलब कि आ गए ये करने। बॉस आप अगर, अगर आपको ऐसा धारणा लगता है तो मैं ये भी बता देता हूँ आरजेडी के कैंडिडेट नहीं जीतने वाले हैं, ये भी आप याद रखना, क्योंकि वोट जो है ना तितिर बितिर हो रहा है। आप एग्जाम्पल देख लीजिए, आप एग्जाम्पल ले लीजिए, अभी यूपी के जो उपचुनाव हुआ था कुंदरकी विधानसभा सीट पे, कितने सारे मुसलमान वहां पे कैंडिडेट थे और एक हिंदू था रामवीर ठाकुर बीजेपी का, वो कैसे जीत गया? अब बताओ, मुसलमान भाइयों ने वोट दिया ना, वो तो कह भी रहा है कि दिया है वोट। इसी तरह आपको लग रहा है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं, दलित महादलित के पढ़े लिखे लोग हैं, वो समझ रहे हैं, जानते हैं और सभी बातें, इवन कि पिछड़ा लोग, जी हाँ पिछड़े समाज के लोग भी है, हर जगह जात धर्म नहीं देखा जाता है। और ये मैं आपको पहले ही बता दिया कि ये विधानसभा की चुनाव नहीं है जो आम लोग वोट देंगे। इसमें जिस वोटिंग में जो वोटर लिस्ट में जिसका नाम होगा, इसमें जो तिरहुत वो भी बीए किए हुआ है, ग्रेजुएट किए हुआ है, जिसका नाम होगा वोटर लिस्ट में वही दे सकता है। हर बीए पास वाला ये वोट नहीं कर सकता है। इसीलिए रहमानी साहब बिल्कुल आगे बढ़त बनाए हुए जिस तरह से लग रहा है। आप देखिएगा कि सबसे बड़ी खासियत ये है कि इनकी छोटी-छोटी जो टोली है पर डे घूम रही है, पर डे जाके लोगों को कन्विंस कर रहे हैं। उनका जो मूल मुद्दा क्या है लोगों को वो बता रहे हैं कि आपने 22 साल जिसको समर्थन दिया, जिसको वोट दिया आपके समाज के प्रति, या ठीक है आपके विधानसभा में ही आपके समाज के प्रति न किया हो अलग बात है, आपके विधानसभा में ही या आपके पंचायत में ही कुछ कार्य किया हो तो ऐसा आप बताइए हमें। लोग वाकई में जब जमीनी स्तर पे जाके जब लोगों को कन्विंस कर रहे हैं, वो भी जहां आप जानते हैं कि भैया हर जगह नहीं जाते हैं, जहां जानते हैं कि ये इनका वोटर लिस्ट में नाम है, ये वोट दे सकते हैं स्नातक वाला, उन्हीं के पास जाते हैं। और रहमानी साहब के हर मदरसे में, हर स्कूल में अच्छी पकड़ है। तो अभी तक जो खबरें आ रही थी मैं आपको अपडेट दिया हूं। विशेष आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो भी मेरे चैनल के माध्यम से अगर स्नातक पास है, वोटर लिस्ट में नाम है, तो आप लोग प्लीज़ देखिए। मैं यही कहूँगा, विशेष मैं क्या कहूँ, और बस सोच समझ के इस बार अपना मतदान कीजिए ताकि आपके इलाके में अच्छा से अच्छा, बेहतर से बेहतर काम हो सके। क्योंकि आप अच्छा कैंडिडेट चुनिएगा तभी बेहतर काम होगा। हिंदू मुस्लिम करने वाला कैंडिडेट चुनिएगा तो फिर क्या होगा तो आप समझ ही सकते हैं और क्या होता आ रहा है। सो चलिए, विशेष ये अपडेट था मैंने आपको दिया है कि कैसे जनसुराज के जो मतलब आ, कुछ कार्यकर्ता है जो पैसे बांटते हुए पकड़ाया है। मैं सीतामढ़ी की बात कर रहा हूँ, और ऐसे न जाने और भी जिला में हो रहा ही होगा, समझ सकते हैं, ऐसे और भी पार्टियां कर ही रही होगी। सो प्लीज़ इस पे आप लोगों का क्या कमेंट राय विचार है आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, देखते रहिए Times of Sitamarhi.